नौशाद खान साहब इस वक्त पे हमारे साथ हैं और सरफराज नौशाद खान जब ये नाम लिया जाता है तो अपने आप में पिक्चर थोड़ी सी साफ होने लगती है, क्योंकि सरफराज खान हिंदुस्तान की क्रिकेट में अब एक ऐसा नाम लगातार बनता जा रहा है जिसके साथ आप कंसिस्टेंसी एसोसिएट करते हो, बड़े रन एसोसिएट करते हो, चैंपियन बनाने का एक जो डीएनए होता है उसे आप एसोसिएट करते हो, और आप एसोसिएट करते हो एक ऐसे भारत को जो लगातार अपने सपनों के पीछे दौड़ रहा है और दौड़ते दौड़ते उन सपनों को हकीकत में भी तब्दील कर रहा है। और क्योंकि ये सपने हकीकत में तब्दील हो रहे हैं और उसकी सबसे बड़ी वजह नौशाद खान साहब हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत Sports Yaari पर।
Thank you.
सबसे पहले मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ, बहुत सारी चीज़ें हैं सरफराज को लेकर के बात करने की, लेकिन सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाह रहा हूँ कि ये जो सफ़र शुरू किया है आप अपने आपने अपने दोनों बच्चों के साथ खेल की दुनिया में, इसके बारे में थोड़ा सा बताइए, क्योंकि आम तौर पर हम माँ बाप को थोड़ा सा खिंचा खिंचा पाते हैं जब वो खेल में अपने बच्चों को भेजते हैं। आपने सारा का सारा जो मैं कहूँ जोखिम, एक वक्त पे जोखिम भी रहा होगा, आज दुनिया कहती होगी अरे नौशाद खान ने तो कर दिया, लेकिन हमेशा से तो कहानी ऐसी नहीं थी ना सर। इसके बारे में थोड़ा सा बताइए सबसे पहले।
Thank you very much. सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि मैं क्रिकेटर था और मैं खेलना चाहता था अच्छा क्रिकेट।
जी, बिल्कुल।
तो फैमिली बैकग्राउंड ठीक नहीं थे, सपोर्ट नहीं था, जो भी था, या मेरी ही उसमें बहुत सारी गलतियां थी जिसकी वजह से मैं खेल नहीं पाया। लेकिन मेरा जो पैशन था क्रिकेट को प्यार था लेके, वो कम नहीं हो रहा था। मैं चाहता था कि बस खेलना है तो खेलना ही है, मैं नहीं खेल पाया तो मेरे बच्चे खेलेंगे।
हम्म।
हाँ, मैं लग गया। और क्योंकि दूसरा कुछ काम भी नहीं आता था और दूसरा कुछ काम कर भी नहीं सकते हम लोग, तो इसलिए हमने इसको खेल में डाल दिया।
हम्म। ठीक है।
लेकिन मेरे ख्याल से खेल में डालने के बाद सिर्फ फ़ायदा ही हुआ, नुकसान ही नहीं हुआ। क्योंकि जो बाकी बच्चों को मैं देखता हूँ कि बच्चे आजकल मोबाइल में लगे हुए हैं, दस दस बारह बारह बजे तक के, हर बच्चे में मेरे ख्याल से एनर्जी होती है और अगर उसको चैनलाइज करने का काम करोगे आप तो वो इलेक्ट्रिसिटी के अंदर फ़ैन बन जाएंगे या एसी बन जाएंगे।
हम्म। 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 हम्म हम्म हम्म।
लेकिन अगर उसको एनर्जी को आपने सही जगह पे इन्वेस्ट नहीं किया as a parents, as a coach, तो वो बच्चे फिर या तो फिर कोई गलत आदत में पड़ जाएंगे, या रात भर मोबाइल में पबजी खेलेंगे, या रात में कहीं और जाके बियर बार यहाँ वहाँ अपनी एनर्जी खर्च करेंगे।
हम्म। हम्म हम्म। जी एग्जैक्टली।
तो मैं एजुकेशन के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, लेकिन हमारे पास उतने पैसे नहीं थे पढ़ाने के लिए।
ठीक है। हम्म।
देखिए, आज की तारीख में अगर कोई अच्छी जगह पे जॉब मिलती है, अगर पाँच वैकेंसी है और आपके पास अगर 500 लोग खड़े हैं लाइन में वैकेंसी के अंदर, तो आप देखिए पहले आपके पास अगर फर्स्ट जो है धीरूभाई अंबानी से पढ़ के आए हुए पचास लोग हैं, अमेरिकन स्कूल से पढ़े हुए उसके बाद फिफ्टी लोग हैं, उसके बाद पचास सौ लोग कॉन्वेंट स्कूल से पढ़े हुए हैं, उसके बाद कोई प्राइवेट स्कूल से पढ़े हैं, फिर हमारे जैसे लोगों का नंबर आएगा जो गवर्नमेंट स्कूल से बीएमसी से पढ़े हुए हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी।
तो आप बताइए हमको जॉब मिलेगा?
हम्म।
ये एक डर था कि इसमें सिक्योरिटी, लेकिन इसमें तो हमारा शौक भी पूरा हो रहा है, हमारा कोई नुकसान है ही नहीं, और उसके बाद हमारा ही काम है अपना,
हम्म। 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 और जिस खेल को आप जानते हो खुद।
जानता हूँ मैं।
हम्म।
तो मेरे ख्याल से खेल जो है ना, मैंने जहाँ तक एक्सपीरियंस किया है कि ये जो है स्पोर्ट्स जो है वो आपको हारना सिखाता है, और ये हारना कहीं पे भी नहीं सिखाया जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज भाई भाई से हारने को तैयार नहीं है।
हम्म। हम्म।
आज देखिए कंपटीशन स्कूल में है, आगे बढ़ने की होड़ लगी हुई है, सब जीतना चाहते हैं, कोई ट्यूशन कर रहा है, कोई एक्स्ट्रा क्लासेस कर रहा है, जीतना चाहते हैं। लेकिन खेल जो है वो आपको सिखाता है कि हारा कैसे जाता है, हार को सहा कैसे जाता है और बाउंस बैक कैसे होता है।
हम्म।
आप अपने हारने के बाद, अपने आउट होने के बाद भी अपने कलीग को जो पचास करता है, सौ करता है, उसको कॉन्ग्रेचुलेशन बोलते हैं।
सही बात है।
आप जीतने वाली टीम जो आपको हरा चुकी है उसके बाद भी आप उसको मुबारकबाद देते हैं।
हम्म। हम्म।
ये भी तो सीख रहा है, ये भी तो एजुकेशन है।
हम्म। बिल्कुल है।
तो मेरे ख्याल से इसको उस तरीके से लेना चाहिए कि ये भी एक प्लेटफॉर्म है और आप इससे देखिए रास्ते कितने निकलते हैं कि आप कोच बन जाते हो, प्लेयर नहीं बन पाए तो आप ट्रेनर बन जाते हो, आप अंपायर बन जाते हो, आप क्यूरेटर बन जाते हो, आप वीडियो एनालिस्ट बन जाते हो, बहुत सारे रास्ते इसमें
हम्म। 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 आप खेल से किसी ना किसी कैपेसिटी में जुड़ जाते हो।
जुड़ जाते हो।
आपने एक बहुत अच्छी बात कही इस पूरी की पूरी बातचीत में। आपने कहा खेल आपको हारना सिखाता है, हार कर उठना सिखाता है, वापस आना सिखाता है, फिर जीतना सिखाता है, बाउंस बैक करना सिखाता है। जब मैं ये सारी बातें बोल रहा हूं तो मुझे सरफराज याद आ रहा है। 2012 मुझे बहुत अच्छे तरीके से याद आता है, जब उसने एक तरीके से जिसे कहते हैं ना कि बर्स्ट हुआ था इनटू द पिक्चर. एक लड़का आ रहा है भाई सरफराज खान करके, ठीक है, आईपीएल में देखा, मुझे वो भी याद आता है, विराट कोहली बाउ डाउन कर रहा था, वो जिता कर ला रहा था, भाई समथिंग इनटू द मेकिंग, कुछ बड़ा होने वाला है। उसके बाद फिर नाम अचानक से गुम हो जाना, अगेन ठीक है जी, वहां तक चीज खत्म हो गई। फिर सरफराज खान पिछले दो सीजन आप देखो रणजी क्रिकेट के उठा के 900 प्लस रन्स, ऐसा लगता है जैसे यार ये क्रिकेटर इंडियन टीम में क्यों नहीं है, क्योंकि ऐसा करके तो कई खिलाड़ी आ गए, इससे कम करके भी कई खिलाड़ी इंडियन टीम में आ गए, शायद उस वक्त की जरूरतें कुछ और रही होंगी, आज की जरूरतें कुछ और है। लेकिन ये जो कहानी आपने बताई, ये ये सरफराज कैसे जो शुरू हुआ ये तो हमने देखा, बीच में कहां गायब हुआ और फिर अब जो ये वापस आया है, इसके बीच की क्या कहानी है सर जो लोग नहीं जानते?
देखिए आपको पता होगा सरफराज ने स्कूल क्रिकेट में बड़ा अच्छा परफॉर्म किया, फोर फोर थर्टी नाइन का रन है, हर मैच में स्कूल में स्कोर किया, मुंबई अंडर फोर्टीन खेला, अंडर सिक्सटीन कम एज में खेल लिया, इंडिया कॉल आ गई अंडर नाइनटीन की, अंडर नाइनटीन किया, वहाँ पर man of the match against Pakistan लिया उसने, बड़ा अच्छा परफॉर्म किया।
हम्म हैरी शील्ड की हम बात करते हैं। हम्म हम्म ठीक है, हम्म हम्म जी,
फिर उसके बाद मेरी गलती है कि मैंने एक्सपेक्टेशन ज़्यादा लगा दिया कि बस अब इंडिया अंडर नाइनटीन खेला है, जिसे विराट कोहली खेले हैं तो उनको फटाक से अपॉर्चुनिटी मिलेगी, मुझे ही मिल जाएगा।
अच्छा, हम्म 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 हम्म
मैं उस वक्त सब्र नहीं किया और अपॉर्चुनिटी का वेट नहीं किया, और मुझे ऐसा लगा कि शायद यहाँ अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी मुंबई में।
हम्म हम्म
तो सरफराज तो माइनर था, उसे कुछ पता नहीं था और अब्बू का दीवाना, अब्बू का लाडला।
हम्म हम्म।
सरफराज के पीछे जो टी शर्ट है ना, टी शर्ट के पीछे जो नंबर है वो भी मेरा नाम है, आपने गौर नहीं किया।
हम्म। नहीं।
नौ नाइन्टी सेवन नहीं है, उसको हिंदी में नौ और सात कहते हैं, मेरा नाम है।
हाँ। हाँ, अरे वाह, अरे क्या बात है सर ये।
तो वो मेरा दीवाना है, अब्बू का दीवाना है, क्योंकि अब्बू का स्ट्रगल देखा है बचपन से उसने, तो बहुत प्यार करता है।
जी जी।
तो जहाँ उठाया बस अपना किट बैग उठा के चल देता है।
अच्छा, तो सत्तानवे नंबर की ये कहानी है।
तो मैं चला गया यूपी। हाँ, ये कहानी है, प्यार है उसने लगा दिया कि अब्बू का नाम मेरे साथ जुड़ा रहे।
जी। कितनी बड़ी बात है सर ये। जी।
तो वही अभी तक आपको दिख रहा है हर जगह वो, क्योंकि वो तकलीफ देखा है पीछे।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। जी जी।
अब मैं यूपी लेके चला गया।
हम्म।
अब वहाँ पर मैंने उम्मीद लगाई थी कि शायद ये रास्ता वो मंजिल तक जाता है।
जी।
लोग पढ़ लिख के जाते हैं ना, अमेरिका कमाने जाते हैं, इंग्लैंड कमाने जाते हैं, तो हम भी, हमारा भी ये प्रोफेशन है।
हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
मैंने सोचा कि अंडर नाइनटीन में अच्छा खेला है, यहाँ नहीं मिल रहा, ठीक है, यहाँ टीम में कंपटीशन ज़्यादा है, शायद वहाँ अपॉर्चुनिटी मिल जाए और वहाँ से रास्ते बन जाए।
हम्म। हम्म।
और मैंने एक्सपेक्टेशन लगाया और मैं थोड़ा जल्दी किया उस वक्त, जो मेरी ही गलती थी।
हम्म। हम्म।
और बच्चा मेरे साथ चला गया। अब उसके साथ वहाँ पर जो अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिली।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो भी उसने वहाँ पर देखा या फेस किया उसके दिल पे लगी जो भी है।
हम्म।
फिर दो तीन साल के बाद पहली मैच उसने डेढ़ सौ कर दिया रणजी ट्रॉफी में, सेंचुरी वनडे में भी विजय हज़ारे में वहाँ मारा है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ हाँ।
उसके बाद जो उसको मिलनी चाहिए थी अपॉर्चुनिटी नहीं मिली।
हम्म।
तो एक दिन आके मुझे बोलने लगा, अब्बू भले से अब मैं क्रिकेट खेलूँ या नहीं खेलूँ, वापस बॉम्बे जाऊँगा। मतलब बेटा देख, शायद एक्सेप्ट करे नहीं करे, क्योंकि आप यूपी से रिटर्न आ रहे हो, कूलिंग ऑफ पीरियड भी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
बोले सब कर लूँगा अब्बू।
हम्म हम्म हम्म
बोले मैंने बचपन से ये सब झेला हूँ, क्योंकि फेलियर तो देखना ही पड़ता है, आपको आगे बढ़ना है, तो मैंने सब देख लिया।
हम्म। हम्म हम्म।
बोले आईपीएल भी देखा हूँ, मैंने अंडर नाइनटीन का प्रेशर भी हैंडल किया हूँ, ये प्रेशर भी हैंडल कर लूँगा, एक साल हम लोग निकाल लेंगे, लेकिन अब खेलूँगा तो मुंबई से खेलूँगा या तो यहीं से क्रिकेट ख़त्म कर दूंगा, परफॉर्मेंस करूँगा तो लेंगे मुंबई, क्योंकि बचपन से।
हम्म। अच्छा, छोड़ने तक की बात आ गई थी कि?
जी क्रिकेट छोड़ने की बात कर रहा था वो।
अच्छा।
बोले या तो छोड़ दूंगा अगर नहीं लिए तो।
हम्म। हम्म। ये कौन से साल की बात है सर?
ये जब यूपी से वापस आने की बात हुई, जब उधर अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही थी तब बोले अब मेरे से नहीं होता, वो आप भी भटक रहे हो गर्मियों की छुट्टी में, गर्मियों में कानपुर, लखनऊ, यहाँ वहाँ, मैं उनके पीछे पीछे लगा रहता था, होटल बुक करता था।
अच्छा अच्छा। ठीक ठीक। हम्म। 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 हम्म हम्म।
वो अगर कैंप में भी है तो उसको जो मैं लगा हुआ हूँ ना, डालना, बॉलिंग डालना, गाइड करना, तो मैं उनके पीछे ही था साए की तरह।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
बचपन में तो किए किए स्ट्रगल, अब ये करियर बनाने के लिए भी, क्योंकि एक कोच, एक मेंटोर, एक फादर साथ में है तो उसको और, क्योंकि वो अकेला पड़ गया था बॉम्बे में तो सब जानते थे, वो उसके लिए भले से यूपी मेरे लिए पुराना हो लेकिन उसके लिए तो नया ही था, अकेला पड़ गया।
हम्म। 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 बिल्कुल नया था। हाँ।
अब उसके बाद जब यहाँ आया तो कूलिंग पीरियड उसने जब सर्व किया, उसके बाद जो दिल में आग लगी थी कि अब जो मैंने पहले गलती की, जैसे पचास साठ पे भी अंडर नाइनटीन में बहुत विकेट फेंका है, सात फिफ्टी करने के बाद मैं कहता था बेटा देख सौ की अपॉर्चुनिटी थी, लेकिन वो कैसा होता है ना कि बचपना होता है कि अब मेरा तो पचास हो गया, टीम का भी मैंने कर दिया, अब जरा मैं ये मार के दिखाता हूँ, वो मार के दिखाता हूँ, तो उसमें अपनी विकेट फेंकता गया।
सर्व किया। हम्म। हम्म। एग्जैक्टली हाँ। हम्म। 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 हम्म हम्म। फेंक दी।
वो चीज़ों से वो निकला बाहर, क्योंकि उसको पता चल गया कि अब मुझे अगर मुंबई में कम करना है तो मुझे रन बनाना पड़ेगा, और मुंबई में रन बनाने का मतलब है सिर्फ सौ बनाना।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपने तीस चालीस किया तो आपने रन नहीं बनाया, नहीं रखेगा।
कोई नहीं याद रखेगा,
और स्पेशली सरफराज को, क्योंकि आपको बाउंस बैक करना है, अपनी जगह बनाना है, तो हो गई।
हम्म। एग्जैक्टली, आपकी चुनौतियां दोहरी हो गई हैं।
तो सरफराज ने फिर जो उसके बाद अंडर ट्वेंटी थ्री के ट्रायल मैचेस खेले, उसमें डेढ़ सौ मारा, फिर अंडर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री बॉम्बे के लिए भेजा उसको, वहाँ पर रन किया, सेंचुरी मारी।
हम्म। हम्म। हम्म।
एकाएक ऐसा एक टाइम आया कि कूलिंग ऑफ पीरियड ख़त्म होने के बाद कि मुंबई से चार प्लेयर हमारे, सूर्या इंडिया ए को चला गया, पृथ्वी ऊपर चला गया, अजिंक्य रहाणे ऊपर चला गया, और जगह खाली हुई चार बैट्समैन की, और मुंबई दो रणजी ट्रॉफी मैच हार गई थी, शिवम दुबे भी, और दो रणजी ट्रॉफी मुंबई टीम हार गई थी मैच, और बाकी के बचे हुए थे, तो एकाएक अंडर ट्वेंटी थ्री के बच्चों का ही हक बनता है, और जो परफॉर्मेंस की है उसमें सरफराज भी था, सेंचुरी मारा हुआ था, और पहले का भी सब जानते थे कि एक्सपीरियंस है और ज़रूरत भी है टीम को, तो मिला।
हम्म। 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 यहाँ तक कि शिवम दुबे भी चला गया था सर। हम्म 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 हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
और मुझे ये बोला भी गया था और मुझे पता भी था कि ये जो अपॉर्चुनिटी मिली है टेम्पररी है, जैसे सीनियर प्लेयर आएंगे आपको वापस, मैं बोला बेटा देख, हाँ मैं बोला बेटा देख, अब आपको छोटे मोटे से कुछ होगा नहीं, अगर आप मजबूत बनोगे तो ही आपको टीम की मजबूरी बनोगे, तब आपको मिलेगा चांस।
हाँ। बेंच पे कर दिया जाएगा। हम्म। हम्म। हम्म।
तो वही उसने जो पहला जो कर्नाटक के सामने सेवेंटी वन not out किया, फिर यूपी सामने आई एक सौ बत्तीस खेल रहा था वो, मैं फर्स्ट डे नहीं गया, मैं बोला यूपी है सामने, फिर मेरा प्रेशर लेगा, मैं बैठूंगा तो।
हम्म। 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 वानखेड़े में मैच चल रहा था।
वानखेड़े में मैच था, मैं फर्स्ट डे जानबूझ के नहीं गया, जैसे आज फाइनल में फर्स्ट डे नहीं गया।
हम्म। जी जी जी।
तो मैं बोला वो लड़ रहा है, यूपी सामने है और उसकी पुरानी ये टीम है और मुंबई को कमबैक करना है, तो अपनी लड़ाई खुद ही लड़ने दो उसको, क्योंकि प्रैक्टिस में तो हमने कमी नहीं रखा।
हाँ। जी।
और देखे दो ही टाइम दुनिया में समझ में आती है बच्चों को बात, या तो पेट पे लगे भूख तब, या दिल पे लगे मार चोट तब।
हम्म। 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 जी।
तो as a parents, as a guardian, खाने पीने में तो कोई तकलीफ रखता नहीं है, कम से कम दिल पे तो लगने दो बच्चों को।
हम्म। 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 हम्म।
तो कंफर्ट जोन उसको मिला नहीं वहाँ पर, वो निकला था वहाँ से और अपनी दुनिया खुद बनाना था।
हम्म। हम्म।
उसके बाद एक सौ बत्तीस नेट आउट था, मैं वानखेड़े में आया, रात में बात किया, बोला बेटा देखो ये सौ तो हो गया है, लेकिन पाँच सौ रन है, और प्लस अपने को खुद का भी करना है, कैजुअल मत होना जैसे पचास साठ करके पहले फेंके, टीम का भी करना है, और इंशाल्लाह विकेट अच्छी है, आप खड़े रहोगे।
हम्म। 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 टीम का भी करना है। हम्म।
और सब बॉलर को आपने तीन साल से फेस किया यूपी में, सबको जानते हो, उनकी टेक्टिक्स टेक्निक सब जानते हैं, प्लानिंग गेम प्लानिंग उसने किया किया दो सौ पे अपने देखे छक्का मारा, तीन सौ पे छक्का मार के उसने रन किया।
हम्म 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 तीन सौ पे छक्का मारा, हाँ।
तो ये दिखाता है कि वहाँ से उसका डर जो है ना फेलियर का, वो निकल गया कि अब क्या होगा ज़्यादा से ज़्यादा।
दो सौ छियानवे पे। हम्म। हाँ।
जब मैंने ये मान ही लिया कि क्या होगा ज़्यादा से ज़्यादा, क्रिकेट ख़त्म हो जाएगा मेरा या मैं छोड़ दूंगा, लेकिन मैं करूँगा तो ज़िद्दी बन के करूँगा, बड़ा करूँगा, छोटे मोटे से तो वो जो उसके अंदर चेंजेस आई बड़े रन्स करने की, और जैसे ही उसके बाद वो 300 किया, फिर 224 not out किया, फिर उसके बाद 100, फिर 100, फिर
हम्म। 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 दो सौ चौबीस किया हाँ। हम्म फिर तो मतलब कि वो तो अब याद रख याद भी नहीं कर पा रहा आदमी की सरफराज ने कौन सा सौ कितना दो सौ तीन सौ भी आ गया एक।
कितने डेढ़ सौ रन। ये कहानी थी।
इस इसे एक चीज समझ आती है कि यूपी में जो कुछ भी हुआ लेकिन सरफराज को एक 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 जिंदगी भर का सबक मिल गया कि भाई कर, करना है जो भी जो भी करना है चाहे जिंदगी में बड़ा करना है।
मुझे बताया नहीं उसने क्या हुआ, मैं पूछा भी नहीं अंदर क्या हुआ।
हाँ। हाँ हाँ।
अब उसको जो भी हुआ होगा उसके दिल पे लगी होगी या उसको,
हाँ। शायद उसको ये पता चल गया कि ये साठ सत्तर अब मेरे लिए काफी नहीं है, मुझे डबल करना है, ट्रिपल करना है, मुझे सिंगल करना है, लेकिन ये साठ सत्तर से काम नहीं बनेगा।
हाँ बस आगे बढ़ना है जी।
इस सीजन, ये दो सीजन में आप कुछ अंतर देखते हो या आपको लगता है कि यार ये इस सीजन थोड़ा सा और बेहतर आया सरफराज, क्योंकि देखने वाले लगातार सरफराज के बारे में इस सीजन और ज्यादा उसकी तारीफ, शायद उसकी एक वजह यह भी हो सकती है कि लगातार कर रहा है।
हम्म।
कोई एक सीजन करता है तो लोग बोलते हैं अरे लग गया, तुक्का लग गया, कई बार ऐसे भी बोल देते हैं।
बस यही बात है कि लास्ट सीजन उसने किया है, चल रहा था नाम कि अच्छा किया है, बड़ा किया है, और, और तैयारी के साथ आने के बाद आपके खिलाफ प्लान करके आ रही है, उसके बाद भी आप कर रहे हो और बड़ा प्लेटफॉर्म मिला फाइनल का।
हम्म। हाँ। हाँ। अब टीमें थोड़ा सा और तैयारी के साथ आती हैं। हम्म। और बेहतर कर रहे हो। हाँ।
पहले तो लीग स्टेज तक थे, हम क्वालिफाई नहीं हुए थे, लेकिन अब नॉकआउट आ गया यहाँ पर, क्वार्टर फाइनल, सेमीफाइनल, फाइनल, और हमको लीग में भी ऐसी टीम मिली जो सौराष्ट्र मिली, और तीन ही मैच का गेम था, उसमें आपको इतनी बड़ी टीम जो रणजी ट्रॉफी चैंपियन है उसके सामने 275 कर दिया उसने।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली। हाँ हाँ। फाइनल, हाँ। हम्म। हम्म। हम्म हम्म
तो वो चीज़ें कि किसके सामने किया और कौन से टाइम जी।
हम्म बड़ी टीमों के अगेंस्ट खास तौर पर जो है।
फिर ये फाइनल में जो 134, जबकि आपको पता है कि एमपी टीम जो है चंदू सर के अंडर में है, तो टेक्निक के साथ में टैक्टिस भी चल रही है।
हम्म। हम्म
चंदू सर को मैं बहुत मानता हूँ इस बारे में जी।
सही चीज़ है हाँ हाँ। अच्छा सर, ये बताइए कि अब जैसा मैंने शुरुआत में भी बोला था कि अल्टीमेटली तो सबका ख्वाब एक ही है, देश के लिए खेलना, तिरंगे के लिए खेलना।
हम्म।
आप भी यही चाहते होंगे, सरफराज भी यही चाहता है, हर कोई यही चाहता है। आपको लगता है कि सरफराज पूरे तरीके से तैयार है, उसको अब कैप मिल जानी चाहिए, या फिर आपको लगता है कि इंतज़ार शायद अभी और करना पड़ जाए? जैसे जैसे हम लोग, जैसे दोस्त जो भी सब देखते हैं वो सब यही कहते हैं कि भाई सरफराज क्यों नहीं है, सरफराज अब क्यों नहीं है टीम में, है ना?
हम्म।
कि, किन खिलाड़ियों की आलोचना हो रही है मैं उस पर नहीं जा रहा, हम किसी खिलाड़ी की आलोचना नहीं कर रहे हैं, हम बस ये कह रहे हैं कि भाई एक खिलाड़ी है जो लगातार परफॉर्म कर रहा है, दस्तक दे रहा है। राहुल द्रविड़ ने भी परसों कहा दिनेश कार्तिक के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि भाई इसी तरीके से दरवाजे पे नॉक करते रहो, आपको तोड़ना पड़ेगा दरवाजा, ऐसे नहीं कि आपने एक बार खट किया फिर बैठ गए।
हम्म। हम्म।
ये चीज सरफराज तो कर रहा है सर दो साल से, दो सीजन से, आप आपका क्या कहना है?
देखिए, as a parents, as a माँ बाप, माँ बाप और कोच दोनों भी मैं हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
मुझे भरोसा था बचपन से ही उसके ऊपर कि एक दिन ये बड़ा क्रिकेट खेलेगा, इंडिया खेलेगा।
बड़ा मतलब इंडिया, इंडिया, हाँ।
ये भरोसा पब्लिक को बाद में आता है जब वो करता है, सिलेक्ट हो जाता है तब, लेकिन माँ बाप को भरोसा होता है पहले, तभी तो वो लोग, आप देखिए जब कोई प्लेयर जब कहीं जाता है मैच खेलने के लिए तो छोड़ने वाले दो चार लोग होते हैं एयरपोर्ट पे, लेकिन जो परफॉर्मेंस करके आता है, जीत के आता है, तो लेने वाले कितने आते हैं।
हम्म। सही बात है। हम्म। बिल्कुल। हाँ। हम्म।
तो As a parents, as a coach हमको तो भरोसा था, क्योंकि बचपन से उसने जितने टास्क दिया मैंने उसमें वो खरा उतरा है, चाहे वो जो भी मैच मिली, जो अपॉर्चुनिटी मिली, सब में परफॉर्म कर रहा था।
हम्म। जी। जी।
तो मुझे तो बहुत भरोसा था कि एक दिन करेगा।
जी।
लेकिन मैंने जिसे आपको बताया कि क्रिकेट प्रेजेंट का गेम है और विदाउट एक्सपेक्टेशन आपका पैशन है तो आप करो, तो आपको मिलेगा तो खुशी होगी, और अगर आपने एक्सपेक्टेशन रखा और नहीं मिला तो फिर डिप्रेशन में जाओगे।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
तो ये चीज़ें जो हैं कि हम प्रेजेंट में आने रहने लग गए कि हमारा जो काम है कि आपको सुबह उठना है, प्रैक्टिस करना है, मैच खेलना है, ये हमारा शौक़ भी है।
हम्म।
तो ये शौक़ के बीच में उम्मीद नहीं आनी चाहिए, क्योंकि मैंने अभी बच्चों को एक कहानी सुनाया था कि एक बच्चा होता है, उसको हारमोनियम बजाने का बड़ा शौक़ होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो एक दोपहर में एक बजे एक बिल्डिंग के नीचे ग्राउंड फ्लोर पे बैठ के बजाता है। तो दो बूढ़ा बूढ़े बेचारे रहते हैं, वो एक बजे का टाइम होता है, आते हैं तो बूढ़ा आदमी जो है ज़ोर से डांटी देता है कि आपको अक्ल नहीं है, दोपहर का टाइम हम सोए हुए हैं, ये आप हमारा नींद खराब कर।
हम्म। हम्म। नींद खराब कर रहे हो।
तो वो बोल उल्टा जवाब देता है जवान लड़का कि मैं मेरा काम कर रहा हूँ, मेरा शौक़ पूरा कर रहा हूँ, आपको नहीं अच्छा लग रहा आप खिड़की बंद कर लो।
हम्म।
तो बूढ़ा आदमी बड़े दिमाग वाले होते, बोले इससे कौन उलझेगा। तो वो अंदर जाता है, अपनी वाइफ को समझा के भेजता है। वाइफ आती है, बोली बेटा आप बहुत अच्छा बजाते हो, मुझे तो पसंद है, अंकल को आपके नहीं पसंद है कोई बात नहीं, मेरी तरफ से सौ रुपये इनाम।
हम्म।
तो बच्चा बोलता है यार मैंने इनको परेशान किया और सौ रुपया भी पाया। फिर चला जाता है, नेक्स्ट डे आता है, फिर वो एक बजे दोपहर में बजाता है, वापस वो औरत बाहर आती है, बोलती बेटा आप तो अंकल को भी पसंद आ रहा आपका हारमोनियम, ये मेरी तरफ से पचास रुपया इनाम।
हम्म। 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 जी।
तो वो सोचता है कल सौ मिला था आज पचास, तो बोले चलो कोई बात नहीं, भागते चोर की लंगोटी सही।
हाँ। ठीक है।
उसके बाद थर्ड डे फिर आता है, फिर वो औरत आती है, बोलती बेटा आप तो मुझे क्या पूरी सोसाइटी को पसंद आ गया आपका, बोले आप ही की डिस्कस करते हैं हम लोग शाम को बैठ के, कितना अच्छा बजाते हो, बहुत मज़ा आती है बेटा, ऐसे आया करो, ये लो मेरी तरफ से एक रुपया इनाम।
हाँ। हाँ। हम्म। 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 हाँ।
तो वो सोचता था कि कल सौ परसों सौ मिला, फिर पचास मिला और अब एक रुपया दे रही।
हाँ।
वो गुस्सा आ जाता है, उसका ईगो हर्ट होता है, कहता मुझे भिखारी समझियो अपने, ये लो पकड़ो आपका एक रुपया, और हारमोनियम उठा के चल देता है।
हाँ। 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 <laughs>
अब हमको सीखने क्या मिला कि जब वो फर्स्ट टाइम आया था, वो बूढ़ा आदमी उसको जाने बोल रहा था तो भी नहीं जा रहा था, क्योंकि उस वक्त सिर्फ शौक था, बीच में कोई उम्मीद कोई एक्सपेक्टेशन उसके नहीं थे।
हम्म। हाँ। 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 हाँ, नहीं थी।
लेकिन जैसी उसकी सौ रुपया मिला, उसके साथ में उसकी एक्सपेक्टेशन आ गई।
हाँ। उम्मीद आ गई। जी।
जब पचास हुआ तो उसकी उम्मीद से वो कम हो गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद जब एक रुपया आया तो ईगो हर्ट हुआ और शौक साइड में हट गया और उसने छोड़ दिया वो चीज़।
बिल्कुल। हाँ। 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 हाँ।
तो हम ये सीखते हैं कि हम जब छोटे थे, हमको चालियों में से गलियों में से लोग भगाते थे खेलने के लिए कि आप यहाँ मत खेलो, कांच तोड़ रहे हो, ये हम दूसरी गली से वापस आके खेलते थे, डांटी सुनते थे, मार खाते थे, नहीं छोड़ते थे।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
फिर अब हम क्यों छोड़ देंगे, कोई सिलेक्ट करे या नहीं करे, हमारा काम है, हमको हमारा शौक़ है, हम पूरा कर रहे हैं और जुनून के साथ कर रहे हैं, शिद्दत के साथ कर रहे हैं, क्योंकि हमारे को अच्छा लगता है।
हम्म। हम्म। सही बात है। हम्म।
और होगा नहीं होगा वो हमारे हाथ में है ही नहीं।
हम्म।
हमारे हाथ में जो प्रोसेस है, जिसको प्रोसेस कहते हैं, वो कर रहे हैं और करते रहेंगे इंशाल्लाह।
हम्म। हम्म।
एक आखिरी सवाल आपसे ये कि आपका एक छोटा बेटा भी है और उन्होंने भी मतलब जिस तरीके से कूच बिहार का भी हम बात कर ही रहे थे, जिस तरीके से आ, उनकी परफॉर्मेंस है, बल्ले से भी गेंद से भी, अगेन उनको उनके उनको लेकर के भी मैं पीछे जाऊं तो वो युवराज सिंह वाला बड़ा चर्चित वीडियो था जो मतलब आज की भाषा में कहें तो वायरल वीडियो हो गया था एक तरीके से।
हम्म। जी। हम्म हम्म।
उनके बारे में थोड़ा सा अभी मुंबई की टीम से भी जुड़े हुए हैं सेटअप के साथ, थोड़ा सा उनके बारे में बताइए कि आ, किस तरीके से आप देख रहे हैं, उनसे क्या उम्मीदें हैं आपको?
नहीं देखिए, मैंने आपको बताया ना कि टैलेंट वाइज मुशीर बहुत अच्छा है, क्योंकि जितना मैचेस सरफराज खेलता है, जितनी ऐसी प्रैक्टिस सरफराज को मिलती है, सेम वैसी प्रैक्टिस मुशीर को मिलती है।
हम्म। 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 मुशीर को भी मिलती है जी।
और उसके बाद एक डिपार्टमेंट और है, एक लेफ्ट आर्म स्पिनर भी है, ओपनिंग बैटिंग भी करता है, और उसने जो भी अपॉर्चुनिटी मिली अब तक, टाइगर पॉइंट टू पॉइंट करता है, थकता नहीं जल्दी, और एनर्जी लेवल बहुत अच्छा है उसका, पूरा ग्राउंड दौड़ता रहता है।
जी। जी। और फील्डिंग भी बहुत आला है। बिल्कुल। जी। हम्म। हम्म।
आपने फाइनल में भी देखा होगा पानी लेके पूरे ग्राउंड में।
एग्जैक्टली।
तो इससे क्या, जैसे मैंने आपको बताया कि लोगों को बाद में भरोसा आएगा, हमको तो भरोसा है।
हाँ। हाँ। हाँ।
उसने अंडर नाइनटीन में सबसे ज़्यादा रन किया, छः सौ सत्तर रन, बत्तीस विकेट है।
हम्म। हम्म।
अंडर ट्वेंटी फाइव उसको जो मौका मिला, पहली मैच में ढाई सौ है, फिर सत्तर है, तो टोटल तीन मैच में चार सौ एक रन अंडर ट्वेंटी फाइव में है।
हम्म। एक रन है, हाँ, एग्जैक्टली।
उसको टाइम शील्ड इंडियन ऑयल से मौका मिला, डेब्यू में सेंचुरी मार दिया उसने, चार मैच में दो सेंचुरी है, क्लब क्रिकेट में तीन मैन ऑफ the तो हमको तो यकीन है, भरोसा है, लेकिन अब बाकी लोग को भरोसा कब आएगा, कैसे आएगा, वो तो वही जाने।
हम्म। हम्म। series है। हम्म। हम्म। हाँ।
लेकिन ये है कि जब भी उसका टाइम आएगा, अब तक जितना टाइम मिला उसने बहुत अच्छा किया।
हम्म। चलिए सर, उम्मीद ये करते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो कि आपने ये टाइम हमारे साथ स्पेंड किया और बात की हमारे हमसे इन सारी की सारी चीज़ों के बारे में। इस इंटरव्यू में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आपको सिखाएंगी। क्रिकेटिंग बातें तो लगातार हम अलग अलग इंटरव्यूज़ के ज़रिए बात करते रहते हैं। कुछ ही लोग ऐसे होते हैं जो क्रिकेट से परे क्रिकेट की भी बात करेंगे और कुछ ज़िंदगी के बारे में भी आपको बताएंगे। तो मुझे उम्मीद है कि इस इंटरव्यू से आप क्रिकेट के बारे में तो सीखेंगे ही, संघर्षों के बारे में भी सीखेंगे कि कैसे हार कभी नहीं माननी चाहिए, लेकिन आप एक चीज़ और सीखेंगे कि जो सर ने कहा ना कि शुरुआत में जब कोई भरोसा नहीं कर रहा था तब से भरोसा था और आज तक वो भरोसा कायम है। और दूसरी बात वो कि कुछ भी हो जाए क्रिकेट खेलना तो नहीं छोड़ना है, कभी नहीं छोड़ा था, आगे भी नहीं छोड़ेंगे। Sir thank you so much.
एक शेर याद आ रहा है मुझे कि बिछड़ जाऊं तो रिश्ता मैं तेरी यादों से जोड़ूंगा, मुझे ज़िद है मैं जीने का कोई मौका ना छोड़ूंगा, और इस खेल में तलब कैसी वफादारी की शर्तें क्या, ये मेरा होना हो मैं इसका होकर ही छोड़ूंगा।
जी जी सुनाइए सर, बिल्कुल उसी से ख़त्म करते हैं। क्या बात है। जी। जी। क्या बात है सर, क्या बात है।
तो एक लव बनो, विदाउट एक्सपेक्टेशन खेलते रहो, बहुत अच्छी चीज़ है आपकी।
तो जी जी।
नारियल का जैसे कोई हिस्सा बेकार नहीं जाता है, स्पोर्ट्समैन का कभी कोई चीज़ नुकसान नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
फिजिकली फिट रहोगे, मेंटली फिट रहोगे, अच्छे लोगों के साथ उठोगे बैठोगे, सुबह जल्दी उठोगे, रात में जल्दी सोओगे और दुनिया में आगे बढ़ोगे।
हम्म।
All the best.
Thank you so much.